नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। चंद्र ग्रहण कब लगने वाला है, किस राशि में लगने वाला है, किस नक्षत्र में लगने वाला है, किस राशि वालों को इस चंद्र ग्रहण से लाभ होगा, किस राशि वालों को इस चंद्र ग्रहण के बाद बहुत सावधान रहना होगा, आज के इस एपिसोड में चर्चा करेंगे। तो आपकी राशि कौन सी है, क्या आपको लाभ होगा इस चंद्र ग्रहण के बाद या आपको सावधान रहना चाहिए, जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये चंद्र ग्रहण किस राशि में लगने वाला है। देखिए, साल 2022 का चंद्र ग्रहण बुद्ध पूर्णिमा के दिन विशाखा नक्षत्र और वृश्चिक राशि में लगने जा रहा है। ये जो चंद्र ग्रहण है ये 16 मई 2022 को लगेगा और भारतीय समय के अनुसार ये जो चंद्र ग्रहण है ये 16 मई 2022 को आठ बजकर उनसठ मिनट में शुरू होगा, यानी लगभग 9 बजे शुरू हो जाएगा और सुबह दस बजकर तेईस मिनट में ये चंद्र ग्रहण समाप्त होगा। ये पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। भारत में ये चंद्र ग्रहण नहीं दिखाई देगा, इसलिए भारत में इस चंद्र ग्रहण का सूतक नहीं माना जाएगा। तो जब भारत में नहीं दिखेगा तो दुनिया में कहां-कहां दिखेगा ये चंद्र ग्रहण, आइए आपको ये बताते हैं। तो साल 2022 का पहला चंद्र ग्रहण जो 16 मई को लग रहा है, ये चंद्र ग्रहण दक्षिणी पश्चिमी यूरोप, दक्षिणी पश्चिमी एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका के अधिकांश इलाकों में, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में भी दिखाई देगा। साल का ये जो पहला चंद्र ग्रहण है, इसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए, ये चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए भारत में इस चंद्र ग्रहण का सूतक नहीं माना जाएगा। और चंद्र ग्रहण के बारे में हमारे धर्म ग्रंथ ये कहते हैं कि जहां ये दिखाई नहीं देता, जहां सूतक नहीं माना जाता, तो वहां उस ग्रहण का विशेष प्रभाव नहीं होता है। इसलिए भारत में इस ग्रहण का कोई विशेष प्रभाव नहीं होगा। अब आपको बताते हैं कि कब लगता है पूर्ण चंद्र ग्रहण। पूर्ण चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूर्य की परिक्रमा करते हुए पृथ्वी ठीक उसके सामने आ जाती है और उसी समय पृथ्वी के आगे चंद्रमा आ जाता है। ऐसी स्थिति में पृथ्वी सूर्य को पूरी तरह से ढक लेती है, यानी जो सूर्य का प्रकाश है वो पृथ्वी रोक लेती है, जिससे चंद्रमा तक सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। तो सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक लाइन में आ जाते हैं।
ऐसा तभी होता है जब ये बिल्कुल एक क्रम में रहें, तब ये चंद्र ग्रहण बनता है। सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा बिल्कुल एक क्रम में हो, सीधी रेखा में हो, तब जो है चंद्र ग्रहण बनता है। चंद्र और ये चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा के दिन होता है। चांद के इस रूप को ब्लड मून भी कहा जाता है। चंद्र ग्रहण शुरू होने से पहले काले और फिर धीरे-धीरे लाल, सुर्ख, बिल्कुल लाल रंग में रोशनी आसपास दिखाई देती है। पहले काले काले कुछ हल्के धब्बे नजर आते हैं, फिर धीरे-धीरे लाल रंग की रोशनी आपको दिखाई देने लगेगी। अब बताते हैं कि कौन सी चार राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण लाभदायक होगा। मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्र ग्रहण धन लाभ कराने वाला होगा। करियर में मेष राशि वालों को आगे चल के चंद्र ग्रहण के बाद सफलता मिलेगी और आपके जीवन में सुख बढ़ेगा। सिंह राशि। सिंह राशि वालों की आय बढ़ेगी, आर्थिक स्थिति में चंद्र ग्रहण के बाद सुधार होगा, कार्य क्षेत्र में सिंह राशि वालों को सम्मान प्राप्त होगा। तुला राशि। तुला राशि वालों को चंद्र ग्रहण के बाद धन लाभ होगा, कहीं दूर से शुभ समाचार प्राप्त होगा, प्रॉपर्टी खरीदने के रास्ते तुला राशि वालों के लिए बनेंगे। मकर राशि। मकर राशि वालों की इनकम बढ़ेगी, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा और मकर राशि वालों का सम्मान भी और बढ़ेगा। तो ये जो राशियां आपको बताई, इन राशि वालों को चंद्र ग्रहण के बाद फायदा होगा, लाभ की स्थिति में ये राशि वाले रहेंगे। आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी हमने बताया कि भारत में ये ग्रहण नहीं दिखाई देगा, इसलिए भारत के लोगों को इस ग्रहण से बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अब कौन सी राशि वाले सावधान रहें, ये भी तो जानना जरूरी है। तो देखिए, मिथुन राशि वाले, मिथुन राशि वाले अपने सेहत पर ध्यान दें। जो आप खान पान कर रहे हैं उस खान पान पर ध्यान दीजिएगा, खान पान अपने स्वास्थ्य के अनुकूल रखिएगा। शत्रुओं से सावधान रहें, वो अचानक नुकसान पहुंचाने का प्रयास चंद्र ग्रहण के बाद कर सकते हैं, तो अलर्ट होकर के अपने काम करिए। शत्रुओं को हल्के में मिथुन राशि वाले ना लें। कर्ज लेकर के कोई काम ना करें, बहुत ज़्यादा क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल ना करें। लोग सोचते हैं क्रेडिट कार्ड में आज ले लिया कल चुका देंगे, लेकिन वो ढेर बनता चला जाता है, कर्ज बढ़ता चला जाता है, उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ता चला जाता है, तो उससे बचिएगा। या कोई भी कर्ज लेकर के, उधार लेकर के बहुत ज़्यादा आप काम करने का प्रयास ना करें। अपने बजट में जितना आपका बजट अलाउ करता है उसी बजट में काम करेंगे तो अच्छा रहेगा।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों को अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। घर में कलह बढ़ सकती है, इसलिए बहुत ध्यान से घर में सुख शांति बनाए रखने का बहुत प्रयास कर्क राशि वालों को करना होगा। अपनी तरफ से कोशिश करिए कि घर में नेगेटिविटी ना बढ़े, नेगेटिव विचारों से आप बचिए और अपने घर वालों को भी बचाइए। अच्छी अच्छी बातें करें, घर का माहौल खुशनुमा बना करके रखने का प्रयास करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। धनु राशि। धनु राशि वाले लंबी दूरी की यात्रा से बचें, उधार पैसा लेकर कोई काम ना करें, क्रोध को काबू में रखें। गुस्सा बनते हुए काम को बिगाड़ सकता है, इसलिए गुस्सा ना दिखाएं। गुस्सा दिखाएंगे तो आपके बनते हुए काम बिगड़ सकते हैं और बेवजह की मुसीबत बढ़ सकती है। तो ये चंद्र ग्रहण से हमें बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भारत में नहीं दिखाई देगा। लेकिन क्योंकि ये खगोलीय घटना है और राशियों पर असर डालती है, इसलिए जिन राशि वालों के लिए सावधान रहने के लिए बताया है वो राशि वाले सावधान रहें, और जिन राशि वालों के लिए लाभ की स्थिति बताई है वो राशि वाले लाभ उठाने का प्रयास करें। आप सबका आने वाला समय बहुत शुभ हो। नमस्कार।